जो बाहर की सुनता है बिखर जाता है, जो अंदर की सुनता है संवर जाता है। शायद यही हुआ ब्रह्मचारी श्री अविरल भैया जी के साथ। जय जिनेंद्र बंधुओं, स्वागत है आप सभी का पारस चैनल की इस विशेष प्रस्तुति में। कौन है ये ब्रह्मचारी अविरल भैया जी? यदि आप भी जानना चाहते हैं तो चलिए आपको सीधे लिए चलते हैं श्री दिगंबर जैन मंदिर Surajmal Vihar Delhi में, जहां पर आज ब्रह्मचारी श्री अविरल भैया जी की बिनौली यात्रा निकाली जा रही है। बंधुओं, ये भव्य बिनौली यात्रा है ब्रह्मचारी श्री अविरल भैया जी की, जिन्होंने इस भौतिकवादी जगत को छोड़कर वैराग्य की ओर जाने का निर्णय लिया। कैसे हुआ उनका हृदय परिवर्तन, कैसा था उनके माता-पिता का रिएक्शन, कैसे दी इनके माता-पिता ने स्वीकृति, जानेंगे श्री अविरल भैया जी एवं उनके माता-पिता की जुबानी। वैराग्य पथ पर चलना आसान नहीं होता। हजारों में कोई एक होता है जो इस पथ को अपनाता है, शायद वही इतिहास लिखता है। क्या आपके मन में कभी विचार नहीं आता उन माता-पिता के मन में क्या गुजरती होगी जब उनसे उनके बच्चे आकर कहते हैं कि हमें दीक्षा लेनी है? उनके लिए एवं उनके परिवार के लिए दुनिया ही बदल जाती होगी। कठिन है परंतु सत्य है। कुछ ही देर बाद हम उस पावन स्थल पर पहुंचेंगे जहां पर ब्रह्मचारी अविरल भैया जी की बिनौली यात्रा निकाली जाएगी। साथ ही उनके माता-पिता से बात भी करेंगे कि किस भारी मन से वे अपने प्रिय पुत्र की बिनौली यात्रा निकालने की तैयारी कर रहे हैं। क्या चल रहा होगा इस वक्त उनके माता-पिता के मन में, जिन्हें पता है कि कुछ समय बाद उनका पुत्र उनका नहीं रहेगा, उनका पुत्र इतिहास लिखने जा रहा है, उनका पुत्र प्रभु भक्ति में लीन होने जा रहा है। बहुत सारे ऐसे प्रश्न होंगे जिनका उत्तर वो देना चाह रहे होंगे कि आखिर वो क्या करेंगे इसके बाद जब उनका पुत्र उनसे दूर चला जाएगा। जानेंगे पारस चैनल के माध्यम से, क्योंकि हम आपसे सीधे बात कराएंगे ब्रह्मचारी अविरल भैया जी के माता-पिता से। तो इस वक्त हम खड़े हैं ब्रह्मचारी श्री अविरल भैया जी के निवास स्थान पर, जहां थोड़ी ही देर में अभी भव्य बिनोई यात्रा निकाली जाएगी। यह यात्रा कॉलोनी से होते हुए सूरजमल स्थित श्री दिगंबर जैन मंदिर में पहुंचेगी। इस स्थान पर आने का हमारा एकमात्र उद्देश्य यह है कि हम आप सभी की बात करा सके ब्रह्मचारी श्री अविरल भैया जी की माता-पिता से, जिससे आप समझ सके कि एक पुत्र जब दीक्षा की ओर बढ़ता है, दीक्षा ग्रहण करने की ओर बढ़ता है, उस वक्त माता-पिता के हृदय में क्या कुछ चल रहा होता है, कैसे उसकी बचपन की यादें उसके दिल में ताज़ा होती रहती है, कैसे वह भविष्य में अपने पुत्र से वही रिश्ता ना रह पाने का दुख मन में रखती है। लेकिन धर्म के प्रति प्रेम, स्नेह और समर्पण एक माता-पिता जब रखते हैं तो पुत्र को कुर्बान कर देते हैं। सीधे चलते हैं अंदर और बात करते हैं उनके माता-पिता से और भैया जी से। इस वक्त उपस्थित हैं जिनके बारे में मैं आपको बता रही थी, कोई और नहीं, ब्रह्मचारी अविरल भैया जी। तो सर्वप्रथम उनका स्वागत करते हैं और जानते हैं यहाँ तक की जर्नी कैसी रही उनकी और दीक्षा मिलने के बाद आगे उनके क्या उद्देश्य रहेंगे। भैया जी, जो आप स्टेप आपने उठाया है, जो आप करने जा रहे हैं, वो आजकल के दौर में बहुत मुश्किल है। अगर मैं कहूँ कि आजकल जहाँ दुनिया डिजिटल हो रही है, you know modernisation को अपना रही है, पैसे कमाने की होड़ में जुटी हुई है, समझ नहीं आ रहा क्या सही है क्या गलत है उनके लिए, बस उन्हें पैसे कमाना है और इस भौतिकवादी युग का सुख लेना है। वहीं आप उनसे अलग दीक्षा की ओर चल रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे?
जिस प्रकार आपने प्रश्न किया, सबसे पहले तो पारस चैनल वालों के इस इस चीज़ के लिए बहुत बहुत साधुवाद कि वो ये मैसेज लोगों तक पहुंचा रहे हैं कि सिर्फ भौतिकता और सिर्फ संसार की चकाचौंध ही एक रास्ता नहीं अपना जीवन जीने का। तो जिस प्रकार आपने प्रश्न किया कि भौतिकता के इस युग में जब लोग भौतिकता की तरफ भाग रहे हैं और लोग सिर्फ पैसा ही कमाना चाहते हैं और भोग भोगों की एक तरह से दौड़ लगी हुई है, तो किस प्रकार मेरा ऐसा विचार बना। मैं बचपन से, मैं भी जैसे एक दौड़ लगती है, चूहों की दौड़ लगती है, सब भागते हैं। एक आपने शीप देखी होगी, एक चलती है, सब उसके पीछे पीछे भागने लग जाते हैं। किसी को नहीं पता होता कहाँ पहुँचना है, क्या पाना है, किस लिए हमने जन्म लिया था। ऐसे ही आजकल लोग एक दूसरे की देखा देखी पैसे के पीछे, नाम के पीछे भागे चले जा रहे हैं। उन्हें नहीं पता कि उन्हें उससे क्या पाना है, उससे क्या सुख मिलने वाला है, क्या दुख मिलने वाला है। और पहले क्या होता था, पहले बैलगाड़ियाँ होती थी, लोग धीरे धीरे ट्रैवल करते थे, लेकिन लोगों के पास समय रहता था।
जी।
आज लोग एरोप्लेन से, हेलीकॉप्टर से भी ट्रैवल कर रहे हैं, लेकिन उनके पास समय ही नहीं है।
बिल्कुल।
लोगों ने अपने आप को इतना बिजी बना लिया है कि उन्हें ये सवाल ही ना उठने पाए उनके अंदर कि मैं क्यों आया हूँ, क्या मेरा अस्तित्व है, कहाँ मुझे जाना है, कहाँ मुझे पहुँचना है, कहाँ से आया हूँ, कुछ भी नहीं। तो जब मैं इस दौड़ में भागा तो बहुत आगे तक मैं भी भागा। मैंने भी पढ़ाई की, अच्छी जॉब की, पैसा कमाया, लेकिन मुझे एक चीज़ समझ में आई कि ये अंधी दौड़ है और इसका कोई अंत नहीं है। Mahaveer Bhagwan ने एक बहुत अच्छी बात बोली कि बाहर के हज़ारों शत्रुओं को जीतने से अच्छा है कि अपने अंदर के एक शत्रु को आप जीत लो। जो आपके अंदर के कषाय के, भोगों के ये परिणाम जिस दिन आपने जीत लिए, उस दिन आपने गुलामी को पार कर लिया। जिस प्रकार एक चिड़िया होती है, पिंजरे में बंधी रहती है, आप उसे कितना अच्छा खाना दो, सोने के पिंजरे में रखो, लेकिन जैसी पिंजरा खोलोगे उसको क्या करेगी?
जी।
उड़ जाएगी।
जाइए, बिल्कुल।
उसी तरह जब तक आपको ये समझ में नहीं आएगा कि स्वतंत्रता ही सुख है, और आप भौतिकताओं के गुलाम बन के जब तक सोचेंगे कि खाने में सुख है, सोने में सुख है, भोगों में सुख है, तब तक आप अपने आप को गुलाम महसूस करते रहेंगे।
बिल्कुल।
इसलिए इस गुलामी को पार करने के लिए, इस भौतिकता से अपने आप को आगे ले जाने के लिए आपको सर्वप्रथम ये विचार करना पड़ेगा कि मेरा क्या अस्तित्व है, मैं कौन हूँ, किस लिए आया हूँ और इस मानव जीवन का सार क्या है।
बिल्कुल।
क्योंकि जिस प्रकार एक चींटी पैदा होती है, अपना जीवन जीती है, क्या करती है, शक्कर इकट्ठी करती रहती है और अंत में किसी के पैर के नीचे आके मर जाती है।
हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल।
हम क्या कर रहे हैं, पैदा होते हैं, भागते हैं, किसके पीछे?
हम्म।
नाम के पीछे, पैसे के पीछे, और क्या करते हैं फिर? एक दिन मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं और अपना जीवन, जो इतना बहुमूल्य जीवन है जिसमें हमें लॉजिक करने का, चींटी तो लॉजिक नहीं कर सकती, उससे तो हमें अपेक्षा ही नहीं करनी चाहिए कि वो अपना कल्याण कर सकती है, लेकिन हम तो लॉजिक कर सकते हैं ना कि क्यों जब दो रोटी में चल रहा है तो चार रोटी क्यों, चार रोटी खाओ, बीमार हो डॉक्टर को दिखाओ और फिर पड़े रहो।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो इसलिए हमें अपने हर कार्य के ऊपर विचार करना चाहिए कि मैं पैसा भी कमा रही हूँ तो क्यों, मैं भोजन कर रही हूँ तो क्यों, मैं नाम के लिए जा रही हूँ तो क्यों। तो इन्हीं सब चीज़ों पे बार बार विचार कर कर जब मैंने, जैसे कोमल सी रस्सी होती है ना, पत्थर पे बार बार चोट करके निशान छोड़ देती है, उसी तरह जब आप बार बार अपने आप को ऐसे लॉजिक से ठोकोगे तो आप इस भौतिकता से, इस रैट रेस से जिसका कोई अंत नहीं है, अपने आप को पार ले जा पाओगे।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। डेफिनेटली। जी भैया जी, बिल्कुल सही आपने यहाँ पर एक वर्ड यूज़ किया, रैट रेस। बिल्कुल, हम अ, जो लोग हैं यही कर रहे हैं, आजकल का युग यही कर रहा है, बस पैसे कमा रहे हैं, सिद्धांत किसी को नहीं पता, क्या सही है क्या गलत है ये किसी को नहीं पता, बस दौड़े जा रहे हैं। और जैसा आपने कहा कि मरना हर किसी को एक दिन है, लेकिन वहाँ तक पहुँचने के लिए जितने बुरे कर्म हैं हम सब करते हुए जा रहे हैं। पता नहीं परमात्मा से ऊपर जाके क्या बात करेंगे। अक्सर हम चीज़ें बोलते हैं बट फॉलो एक दो लोग जो आप जैसे हैं शायद वही करते हैं। जानना चाहूँगी आपके ज़िंदगी का कोई ऐसा वाकया जिसने you know ये आपको मजबूर कर दिया हो नहीं मुझे अब हटना है यहाँ से। जैसे आपने बताया आप भी एजुकेटेड हैं एंड आप जॉब करते थे, पैसे कमाते थे, जो बाकी लोग करते हैं वही आप भी करते थे। तो ऐसा कौन सा वाकया आपके साथ हुआ जो आपने सोचा नहीं बस अब मुझे प्रभु भक्ति में लीन रहना है, इन सब चीज़ों से दूर जाना है?
वैसे तो जीवन में सतत ही चिंतन करने से आपके विचारों में परिवर्तन आता है, लेकिन फिर भी कुछ एक दो ऐसे वाक्य आपके जीवन में घटित हो जाते हैं जो आपको ये सोचने पे मजबूर कर देते हैं कि जिसे आज तक मैं जीवन भर सही मानता आया वो शायद सही नहीं है। जो मैं करता आया, जिसमें मैं सुख ढूंढता आया, वो शायद सुख देने वाली वस्तु नहीं है। सर्वप्रथम तो जब मैंने जिनेंद्र भगवान के दर्शन किए, जब मैंने उनके दर्शन किए तो मेरे मन में सबसे पहले ये विचार आया कि हे भगवान, पूरी दुनिया भाग रही है, कोई धन के पीछे भाग रहा है, कोई स्त्री के पीछे भाग रहा है, कोई नाम के पीछे भाग रहा है, कोई सुखी नहीं दिखता। सबके पास कोई ना कोई आकांक्षा है कि मुझे और चाहिए, और चाहिए, और आप हाथ पे हाथ धरे बैठे हो, आप कैसे सुखी हो? आपके चेहरे से ऐसी मृदुता झलकती है, ऐसी सौम्यता, ऐसा सुख झलकता है जिसे पाने के लिए हर कोई सारी क्रियाएं कर रहा है। तो सबसे पहले मैंने उनके बारे में बहुत कुछ जानने की कोशिश की, बहुत कुछ जाना, तब मुझे समझ में आया कि निकम्मा हो जाने में ही सुख है। निकम्मा अर्थात कुछ नहीं करने में ही सुख है। जिस चीज़ में हम सामान्य प्राणी जीवन भर सुख मानते हैं, हम किस में सुख मानते हैं? कुछ करने में। अगर कोई कुछ नहीं कर रहा है ना, तो हम उसे क्या बोलते हैं? बिल्कुल निकम्मा है, बिल्कुल नालायक है। लेकिन सबसे बड़ी साधना क्या है इस जीवन में? कुछ नहीं करना। मन में आते हुए भी, मन में आए कि मुझे शराब पीनी है तो नहीं पीना, मन में आए मुझे रात्रि भोजन करना है तो नहीं करना। मन कहे, आपके संस्कार आपको धकेले, लेकिन उसमें नहीं बहना, यही सबसे बड़ी साधना है। और दूसरा वाक्य मेरे साथ क्या घटा, मेरे नाना जी थे, वो दीक्षा लेना चाहते थे, लेकिन उन्हें क्या हुआ, पैरालिसिस का अटैक आ गया। जब उनके भाव थे तब दीक्षा मिली नहीं उन्हें, और उम्र के तकाजे पे पचास इक्यावन साल के पे उन्हें पैरालिसिस आ गया। तब मुझे लगा कि जीवन में जो आपको करना है ना, आपको कर लेना चाहिए, क्योंकि नहीं करने का दुख हारने के दुख से बहुत बड़ा होता है। और तीसरा वाक्य जो मेरे साथ घटा वो क्या था, जो मेरे सारे दोस्त थे बहुत पैसा कमा रहे थे, लेकिन सब गलत आदतों में लग गए, कोई शराब पीने लगा, कोई इधर उधर जाने लगा। तब मुझे समझ में आया कि पैसा अगर प्लान्ड नहीं है, प्लान्ड नहीं है कि आपको उस पैसे का करना क्या है, तो उस पैसे से बड़ा जहर इस दुनिया में कोई नहीं है। आज जो बिगड़ रहे हैं ना, गरीब नहीं बिगड़ रहा, बिगड़ कौन रहा है? जिसके पास साधन है, लेकिन उसे पता नहीं उन साधनों का क्या करना है।
इसी तरह मेरे पास ये शरीर साधन है, इसका मुझे क्या करना है। मैंने उसी दिन निर्णय लिया कि अपना जीवन ऐसे व्यर्थ करने से अच्छा है कि इस शरीर का सदुपयोग किया जाए और उस भगवत्ता को प्राप्त करने की कोशिश की जाए जिसे पाने के बाद कुछ भी पाना शेष नहीं रह जाता, जिसे करने के बाद कुछ भी करना शेष नहीं रह जाता। आप जीवन भर कुछ करना चाहते हैं ना, तो ये करिए, इसके बाद कुछ भी करना शेष नहीं रह जाए।
जी भैया जी, आपने यहाँ पर अ, सरल शब्दों में बहुत सारी चीज़ें कही, लेकिन जितना आसान है ये कहना, बहुत कठिन है उसे अपनाना, वही आप करने जा रहे हैं। एक चीज़ और आती है, कठिन अगर शब्द हम यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं तो माँ-बाप की सेवा करना भी बहुत कठिन होता है, हर पुत्र नहीं कर पाता है। बहुत ही कम पुत्र को यह सौभाग्य मिलता है, शायद वो अपना नहीं पाते हैं या किसी भी कारणवश वो उनकी सेवा नहीं कर पाते हैं। आपको तो वो सुनहरा अवसर भी था, आप अपने पैरों पे खड़े थे, अच्छा कमाते थे, लक्ष्य भी आपके पास था, एक अच्छे पुत्र हैं आप, लेकिन माता-पिता को ठुकरा कर दीक्षा लेना उनके लिए उम्र भर का गम रहेगा अपने पुत्र की तरफ से। क्या आपको नहीं लगता ये सही उचित है या नहीं है, आपके अकॉर्डिंग क्या है?
आपने बहुत अच्छी बात कही कि माता पिता का सेव, माता पिता की सेवा करना ही उत्कृष्ट धर्म है। लेकिन सेवा को आप क्या मानते हैं कि मैं उन्हें भौतिकता के साधन उपलब्ध करा दूं और उन्हें और बड़ा गुलाम बना दूं? आज मैं मुनि दीक्षा लूंगा तो जब भी वो मुझे देखेंगे ना, उनका मन क्या करेगा कि मुझे भी त्याग करना चाहिए, त्याग में ही सार है। देखो, जो वस्तु भी आपको प्राप्त हुई है वो सब छूटेंगी। समाधि क्या है? छूटने से पहले छोड़ देना। हर एक वस्तु जो आपको प्राप्त हुई है, जिसका आपके साथ संबंध हुआ है, चाहे वो आपका शरीर हो, चाहे वो आपका पुत्र हो, चाहे स्त्री हो, वो सब वियोग को प्राप्त होंगे, आपसे पृथक होंगे ही। जितना बड़ा सत्य जन्म है, उतना बड़ा सत्य मृत्यु भी है। और जब भी वो मुझे देखेंगे, उन्हें समझ में आएगा कि त्याग ही धर्म है। और अगर वो मुझे देखकर अपने जीवन में उस त्याग को अपना पाए तो यही तो उनकी सेवा है। मैं उन्हें भौतिकता प्रदान करूंगा तो क्या होगा? वो और गुलाम बन जाएंगे, हॉस्पिटल के बेड पर दम तोड़ेंगे। और मुझे देखेंगे, मेरे पास आएंगे तो समाधि को प्राप्त करेंगे। और जो गृहस्थ श्रावक, सम्यक दृष्टि श्रावक समाधि को प्राप्त करता है, वो सात से आठ भव में भगवत्ता को प्राप्त कर लेता है। तो इससे बड़ी सेवा आप समाज की, अपने माता-पिता की क्या कर सकते हो? एक किताब आपको उतना नहीं सिखाएगी, आप हजारों शास्त्र पढ़ लो वो आपको उतना नहीं सिखाएंगे जितना एक मुनिराज आपके सामने आ जाएंगे तो वो आपको पूरा धर्म का मर्म सिखा देंगे। एक महावीर थे, उन्होंने हजारों लाखों ग्रंथ लिख दिए। इसलिए स्वयं काबिल बनना चाहिए, सारी काबिलियत आपके साथ स्वयं चल पड़ती है।
भैया जी, आपने जैसे बताया कि जीवन का सार क्या है, एक महान पुरुष के लिए ये समझना बहुत आसान है, लेकिन माता-पिता माता-पिता होते हैं, उनको ये समझ में नहीं आता। उनके लिए तो उनका पुत्र उनसे दूर जा रहा है, बस उनके लिए ये दुख का कारण होता है। तो आपके लिए ये कितना मुश्किल रहा अपने माता-पिता को और अपने परिवारजन को दीक्षा लेने के लिए मनाना?
अच्छा प्रश्न है, क्योंकि जो संसारी प्राणी होते हैं वो मोह के वजह से पर वस्तु में अपना सुख दुख मानते हैं। ऐसे माता पिता अपने पुत्र आदि में अपना सुख दुख मानते हैं। लेकिन जैसे जैसे उन्हें समझ में आता जाता है कि पुत्र किस चीज में सुखी है। देखो, अगर कोई इंजीनियर होगा तो वो क्या सोचेगा कि मेरा बेटा भी इंजीनियर बने। जो डॉक्टर होगा वो डॉक्टर, जो बिजनेस कर रहा होगा वो क्या सोचेगा, मेरा बेटा भी बिजनेस में लगे। जो जैसा होता है, जिसका चश्मा जैसा होता है उसे दुनिया वैसी दिखती है। तो क्या जरूरत थी उनका चश्मा बदलने की, उन्हें समझाने की कि इस संसार में अनंतों काल बीत गए। किस चीज में? आप किसी भी पर्याय में जाओ, क्या होता है, आप पैदा होते हो, अपने जैसे लोगों को पैदा करते हो, उनका ध्यान रखते हो और मृत्यु को प्राप्त हो जाते हो। इसमें क्या सार है कि आपने दो जनों को पैदा किया, शादी करके क्या करता मैं संसार में, दो जनों दो जनों को पैदा करता, भौतिकता दे। अगर मैं बहुत होशियार था तो क्या करता, भौतिकता देता। भौतिकता देने से क्या होता कि संसार का और पतन चालू हो जाता। एटम बॉम्ब बना। पहले क्या होता था, पहले लड़ाइयाँ होती थी सामने से। आजकल क्या होता है कि पूरे देश के देश के ऊपर बम गिरा दिया जाता है और उसे उड़ा दिया जाता है। जैसे जैसे हमारे जीवन में भौतिकता बढ़ती है, हम और विध्वंसक होते जाते हैं और नेगेटिव होते जाते हैं। आज सारे देश एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए एक दूसरे से लड़ाई करने पे तत्पर है। सब न्यूक्लियर पावर बन चुके हैं। तो माता पिता को बस मुझे इतना ही समझाना था कि ये जो संसार है ये मकड़ी के जाल के समान है। इंसान उस मकड़ी के जाल को अपने जन्म से बुनता है और बुनते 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 उसी में फंस के मर जाता है। मुझे अपने जीवन को उस जाल में फंसाकर व्यर्थ नहीं करना है, मुझे उस जीवन को सारभूत बनाना है। क्यों? क्योंकि आप देखो और किसी पर्याय में इतनी शक्ति नहीं है कि जैसा आप चाहो कर पाओ। एक चींटी है, वो अपने क्रियाओं में जीवन भर लगी रहती है। एक मक्खी है, वो अपनी क्रियाओं में लगी रहती है। पंचेंद्रिय सैनी गायें आदि हैं, उन्हें इतना ज्यादा तारण है, उनके गले में हमेशा पट्टा बंधा रहता है, वो अपने हिसाब से चल भी नहीं सकती। सिर्फ एक चौरासी लाख योनियों में एक मनुष्य योनि ऐसी योनि है जहां आप जैसा चाहो वैसे अपने जीवन को बना सकते हो।
और धीरे धीरे जब मैं बहुत खुशकिस्मत था, क्या होता है ना, अच्छे लोग सब एक साथ ही पैदा होते हैं। मेरे माँ बाप इतने सपोर्टिव थे, मेरे पिताजी ने मुझे कभी नहीं रोका कुछ भी करने से। वो कहते थे तुझे खेलना है तो खेल, तुझे पढ़ना है तो पढ़। और मेरी माता थी, माताएं ज़्यादातर थोड़ी ज़्यादा भावुक होती हैं, लेकिन मेरा पुण्य था कि उन्हें धर्म की समझ थी, उसकी वजह से उन्हें समझाने में, क्योंकि पढ़ते तो रोज है, ये तन पाए महातप कीजे जामे सार यही है, वो पढ़ती रोज थी। लेकिन जब मैंने उन्हें समझाया कि अब जब आप जो पढ़ती हो मैं वो करने जा रहा हूं, तो आपको मेरा समर्थन करना चाहिए। तो ऐसे धीरे धीरे करके जब उन्हें समझ में आया कि मेरा मन इतना परिपक्व हो गया है, इतना सशक्त हो गया है कि इस मुनि पद को धारण करने में सक्षम है और ज़्यादा कुछ ना कर पाए तो अपने जीवन में जो 28 मूल गुण हैं उनका अच्छे से पालन कर पाएगा, तब उन्होंने मुझे मुनि बनने की, इस पथ पे जाने की अनुमति दी।
भैया जी, यहाँ पर बिल्कुल मैं आपको एक कॉम्प्लीमेंट मैं, मैं दे नहीं सकती, बट मैं देना चाहूँगी। आपकी वाणी में बहुत तेज है, जो कि ये बताता है कि जो इंसान, भगवान ने साक्षात ये चीज़ें आपके लिए लिखी है, इस पथ पर चलना भगवान की ही मर्जी है, ये आपका चयन किया हुआ चीज़ नहीं है। सो, uh, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, अक्सर देखा जाता है मुनि नियम बहुत कठिन होते हैं, दीक्षा के बाद पूरी ज़िंदगी बदल जाती है, पहले जैसा कुछ भी नहीं रहता है, तो आपके लिए कितना मुश्किल रहेगा इस कठिन नियम पर चलना?
देखिए, जिसे ऊंचाइयों को पाना होता है ना, उसे कठिनाइयां सहनी ही पड़ती हैं। आप देखिए, एक सामान्य पद, कलेक्टर का पद अगर आपको पाना है तो आपको कितने घंटों मेहनत करनी पड़ती है। पंद्रह पंद्रह, सोलह सोलह, बीस बीस घंटे आपको दिन में पढ़ना पड़ता है। मिट्टी जो पड़ी रहती है जमीन पे, जिसे कोई ध्यान भी नहीं देता, वही जब कुंभकार के हाथों से चोट खाती है, तपाई जाती है, तो कलश बन के मंदिर के शिखर पर रखी जाती है। जब तक चोट नहीं होती तब तक ऊंचाइयां हासिल नहीं होती। किसी भी पथ में, किसी भी चीज में अगर आपको ऊंचाइयां पानी है तो आपको तपना पड़ेगा। सोना जब तपता है तभी कुंदन बनता है, और लकड़ी को तपा दिया जाए तो क्या है, राख बन जाती है। तपने से ही पता चलता है कि आप सोना हो कि लकड़ी। अपने को तपा के जरूर देखना चाहिए। और मुनि पद में तो आप कहते हैं बत्तीस परिचय रहते हैं, लेकिन गृहस्थों के तो कितने सारे परिचय हैं। हर समय उन्हें डर भय बना रहता है कि मेरी मृत्यु ना हो जाए। कितनों को संभालना पड़ता है, अपनी स्त्री को संभालो, पुत्र को संभालो, अपने पिताजी को, माताजी को, अपनी स्त्री की माता पिताजी को, उनके मौसा, चाचा, नाना, ताऊ, सबको संभालना पड़ता है। कितने परिचय हैं।
मुनि को सिर्फ किसे संभालना है? अपने आप को। सबसे सरल है अपने आप को संभालना। इसलिए सबसे आसान मार्ग है मुनि मार्ग। लेकिन हम लोगों ने ऐसे संस्कार अपने अंदर डाल लिए हैं कि हमें वो कठिन लगता है। क्यों कठिन लगता है? एक बच्चा जब पढ़ाई करता है ना, तो वो कलेक्टर को पढ़ते हुए देखता है, तो वो क्या कहता है कि यार ये बहुत कठिन है कलेक्टर बनना। कलेक्टर से बनना है, चाहता वो कलेक्टर बनना है, लेकिन वो वैसी मेहनत नहीं करना चाहता। मुनि पद सबसे आसान सिर्फ इस अपेक्षा से है कि उसमें सिर्फ आपको किसे संभालना है? अपने भावों को। संसार में आपको सबको संभालना है, अपने बॉस को संभालो, पैसा कमाओ, शरीर को संभालो, घर को संभालो, सब चीजों को संभालो। इसलिए अपेक्षाकृत मुनि मार्ग सरल है। अगर आपको संसार की सारी चीजों से विरक्ति हो गई है, कभी-कभी तो मुझे संसार को देख के क्या लगता है कि लोग अपनी मृत्यु का इंतजार कर रहे हैं और अलग-अलग चीजों से अपना मन बहला रहे हैं। कभी क्या करते हैं, कभी मूवी देखने चले जाते हैं, कभी क्या करते हैं, कभी घूमने चले जाते हैं, कभी क्या करते हैं, कभी आउटिंग करने चले जाते हैं। क्या कर रहे हैं? टाइम पास कर रहे हैं। क्यों टाइम पास कर रहे हैं? क्योंकि मृत्यु का इंतजार कर रहे हैं। अभी मृत्यु आई नहीं है ना मेरे पास। अरे अपने जीवन के साथ आपको करना क्या है उसका निर्णय करो। आपको ये जो अस्सी, सत्तर, अस्सी वर्ष की जो आयु मिली, इससे आपको पाना क्या है इसका निर्णय करो। ठीक है, मैं बहुत नहीं पा पाऊंगा, थोड़ा ही पाऊंगा, लेकिन चलूंगा तो सही। मुझे अगर Delhi से आगरा पहुंचना है तो मुझे आगरा के लिए निकलना पड़ेगा। एक दिन में मैं थोड़ा ही चल पाऊं, लेकिन फिर भी मेरा कुछ तो डिस्टेंस कम होगा। उसी तरह अगर पंचम काल में मैं थोड़ा भी साधना कर पाऊं तो मेरा भगवत्ता का थोड़ा तो डिस्टेंस कम होगा। इसलिए सारभूत सिर्फ मुनि मार्ग है, क्योंकि जैसे आप अपने आप को संस्कार दोगे वैसा ही पाओगे। फिर से संसार के संस्कार दे दोगे कि मैं भोगों में लग जाऊं, स्त्री में लग जाऊं, पुत्र में लग जाऊं, तो अगली बार भी तो यही आपके भाव आएंगे। कभी-कभी मैं बैठ के सोचता हूं कि मैं ही क्यों यहां तक पहुंचा, बाकी सब क्यों नहीं पहुंच पाए। तब मुझे लगता है कि ये मेरे पूर्व के संस्कार थे। सबके पास दो रास्ते होते हैं, वो जो रास्ता चुनता है वही रास्ता उसे आगे के लिए दो रास्ते देता है। अगर आपने गृहस्थ का मार्ग चुना तो आपको गृहस्थ के लिए, गृहस्थ के लिए ही साधन मिलते चले जाएंगे, और आपने अगर मोक्ष मार्ग चुना तो आपको मोक्ष के लिए साधन मिलते चले जाएंगे। इसलिए गृहस्थ में रहकर भी जो सम्यक दृष्टि होता है, जो धर्मात्मा होता है, वो ज्ञान और वैराग्य से लबालब भरा रहता है। वो क्या सोचता है कि जैसे ही मुझे मौका मिले मैं ये बंधन तोड़ के यहां से निकलूं।
आप कर लो जीवन में आपको क्या करना है। चक्रवर्ती पद भी आप अनंतों बार पा चुके। भरत चक्रवर्ती जब वृषभानन पर्वत पर अपना नाम लिखने गया तो क्या देखता है कि पहले से ही उस पे नाम भरे पड़े हैं। उसे अपना नाम लिखने के लिए वहां पर नाम मिटाना पड़ा। ऐसा क्या नया कर लोगे आप इस जीवन में? मेरे बाल सफेद हो गए, मैं एक बाल का परिणमन रोक नहीं पाया। मैं क्या करता बनाऊं इस संसार का? ये संसार मेरे आने से पहले भी चलता था, मैं हूं तब भी चल रहा है, मैं चला जाऊंगा तब भी चलता रहेगा। इसका सिर्फ सार इतना है कि आप इस संसार से अपने आप को निकाल कर उस मोक्ष में रख दो जहां से कभी आना नहीं होता, जिसे पाने के बाद कुछ भी पाना नहीं होता। एक बहुत अच्छी मैंने दो लाइन सुनी थी। क्या सुनी थी? कौन कहता है कि आसमान में छेद नहीं होता? कौन कहता है बंधुओं आसमान में छेद नहीं होता? तुम पत्थर उछाल के तो देखो। इसी तरह कौन कहता है कि आप भगवान नहीं बन सकते? कब तक पूजा करते रहोगे? कब तक अपने सुखों के लिए दूसरों पे आश्रित रहोगे? स्वयं सुख का स्रोत बनो, क्योंकि वो सुख तुम्हारे अंदर है।
जी बिल्कुल। भैया जी, आपने जो भी बातें यहाँ पर बताई, जो भी अपनी जर्नी बताई और आगे के यहाँ पर आपने बताई कि क्या कुछ प्लानिंग है, कैसे आप इस दीक्षा को जो आप लेने जा रहे हैं, ग्रहण करने जा रहे हैं, उसका पालन कर पाएंगे एंड समाज अगर चाहे तो क्या कुछ नहीं कर सकता। आपने जो भी बातें बताई सचमुच बहुत उत्तम है, उसके लिए मैं आपका अभिनंदन करना चाहूँगी। Thank you so much. जय जिनेंद्र। और साथ ही यहाँ पर अपने दर्शकों को बताना चाहूँगी, अभी आपने ब्रह्मचारी अविरल भैया जी को सुना, बिनोई यात्रा से पहले आपने इन्हें सुना। बिनोई यात्रा से पहले आपको भैया जी के माता-पिता से भी मिलवाएंगे, बात उनसे भी करेंगे और जानेंगे, क्योंकि उनके पुत्र तो चल गए हैं भक्ति मार्ग पर, मोक्ष मार्ग की ओर चल रहे हैं, लेकिन क्या माता-पिता सोचते हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं, बिनोई यात्रा की अपनी तैयारी कर रहे हैं, लेकिन क्या भावनाएं चल रही हैं उनके मन में, उन्हीं की जुबानी जानेंगे बस थोड़ी ही देर में। बिनौली यात्रा से कुछ देर पहले हमारे साथ इस वक्त भैया जी के माता-पिता जी जुड़े हैं, जो आप सभी से अपने एक्सपीरियंस शेयर करेंगे कि कैसे उनके पुत्र ने उनसे बात की, कैसे, कैसा वह महसूस कर रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ है उनके पिताजी पवन, श्री पवन जैन जी एंड उनकी माता जी श्रीमती अलका जैन जी। तो जय जिनेंद्र मैम सर।
अ, मुझे पता है आप बहुत रश में हैं, अ, लगातार अपने दर्शकों को बताना चाहूँगी, लगातार मैम कह रही हैं जल्दी करो जल्दी करो, अ, बस यात्रा शुरू होने वाली है। लेकिन हमने चाहा है कि आप सभी को पता लगे कि दीक्षा से पहले जब पुत्र की दीक्षा होती है तो उस वक्त माता-पिता के अंदर क्या कुछ चल प-, चल रहा होता है, क्या खलबली चल रही है अंदर, क्या तूफान मच रहा होता है, वो बताएं, आप सभी से शेयर करें। I am sure आप उनकी बातें सुनेंगे तो कहीं ना कहीं आप जुड़ पाएंगी उनसे। तो सबसे पहले प्रश्न मैं, मेरा यही रहेगा मैम, प्लीज़ इमोशनल मत होइए,
कोई नहीं, मत पूछो।
ठीक है। अ, मैम, पुत्र के जन्म से पहले ही जब कंसीव करते हैं पेरेंट्स तो सपने संजो लेते हैं, ये नहीं सोचते हैं कि पुत्र है या पुत्री, यही सोचते हैं कि बस आने वाला बच्चा स्वस्थ रहे, उसके लिए हम ये करेंगे वो करेंगे। और जब पुत्र का जन्म होता है घर पे तो बहुत पूरे परिवार में हर्षोल्लास का माहौल रहता है, अनेक सपने संजोए जाते हैं, लेकिन दीक्षा, इसके लिए कोई तैयार नहीं होता कि पुत्र आगे चल के दीक्षा ले लेगा। तो क्या चल रहा है आपके मन में?
अच्छा भी लग रहा है, सब लोग इतना कह रहे हैं कि बड़े पुण्यात्मा होते हैं, पुण्यात्मा तो है ही है, थोड़ा ज्ञान तो है ही है मुझे धर्म का, क्योंकि मेरे बचपन से ही मुझे धर्म के बहुत संस्कार थे, मेरे माता-पिता भी बहुत धार्मिक थे, बहुत धार्मिक परिवार से थी मैं। तो क्या कहते हैं, फिर जब मुझे वैसे तो ये गया जी, जैसे जब इसने मुझसे ये कहा कि मेरे को शादी नहीं, मतलब मैं लड़कियां, लड़कियों के बारे में कहती थी कि शादी लड़की देख ले देख ले, बोले नहीं नहीं देखनी, अभी नहीं देखनी, छः महीने बाद देखनी है, यही हमको पागल बनाता रहा। फिर हमने बाद में हम ये आदित्य सागर महाराज जी के पास, वो चातुर्मास हुआ बेंगलोर में, तो उनसे ज़्यादा प्रभावित हुआ। विश्व सागर महाराज जी के पास चुपचाप जाने लगा, बताता ही नहीं था कि ये जा रहा है, कब जा रहा है, कहीं जाता था कहीं बताता था, जाता ही महाराज जी के पास था दस दस दिन के लिए। तो फिर इसने एक जब महाराज जी का चातुर्मास शुरू हुआ आदित्य सागर जी का, तब फिर इसने हमसे कहा कि मुझे शादी नहीं करनी। जैसे इसने जब शादी नहीं करनी फिर तो हम समझ गए तो शादी नहीं करनी है इसको। बहुत धक्का लगा, दिन रात मुझे रोना ही आता था, जब मैं चाहे लेटूं चाहे कपड़े धोऊं चाहे कुछ भी करूं, उससे मैं मुझे बहुत, क्योंकि मेरा बहुत लाडला बेटा मुझे भी बहुत प्यार करता था ये, लेकिन मुझे पता था ये मार्ग तो यही है, मार्ग यही है।
क्योंकि आपको धर्म का ज्ञान था इसलिए।
हाँ, मुझे पता था कि बहुत अच्छा करने जा रहा है, लेकिन मैं अपने को मोह के कारण नहीं संभाल पा रही। लेकिन अब मैं काफ़ी संभली हुई हूँ, खुशी भी है मुझे, बहुत खुशी है, बहुत खुश हूँ मैं।
देखा हमने अभी आपको। जी
ऐसा भी किसी पुण्यात्मा को ही बच्चा मिलता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अ, सर, पिता के साथ बच्चे सिर्फ काम की, पढ़ाई की बहुत ज़्यादा इंटरेक्शन नहीं हो, हो पाता है, तो जब आपको पता लगा कि ऐसा कुछ होने जा रहा है तो आपके मन में क्या कुछ चल रहा था?
ये बच्चा हमारा आज्ञाकारी था, जो भी कहते थे सब काम करता था।
घर में सबसे बड़े हैं?
सबसे बड़े हैं, सब चीज़ें मानता था ये जो कहते थे, लेकिन हमने इसके काम में कोई इंटरफेयर नहीं किया। इसने कहा ये करना है, हमने, इसने कहा खेलना है, इसको हमने खेलने दिया। ये अच्छा खिलाड़ी था फुटबॉल का, डीडीए की तरफ से खेला ये। इसके बाद इसने कहा मुझे इंजीनियरिंग करनी है, फिर इसने इंजीनियरिंग की कंपटीशन दिया तो आईआईटी में सेलेक्ट हुआ ये। आईआईटी कंप्यूटर साइंस में इसने अच्छा पोजीशन प्राप्त की कॉलेज में। जब कॉलेज में कंपनियाँ कैंपस कैंपस सिलेक्शन के लिए आई तो इसको पाँच छः कंपनियों ने सेलेक्ट कर लिया।
प्लेसमेंट के लिए।
उनमें यही दावेदारी होगी कि इसको हम लेंगे, इसको हम लेंगे। लेकिन ये गोल्डमैन सैक्स में गया, जो अमेरिका की सबसे अच्छी कंपनी है, और सबसे अच्छा पैकेज भी मिला इसको। इसलिए मैं तो इसके काम से पूरा संतुष्ट हूँ। इससे फिर मुझसे कहा एक दिन आके कि भाई मैं शादी वादी नहीं करना चाहता हूँ, मैं दीक्षा लेना चाहता हूँ। फिर मैंने कहा भाई हमें दुख हुआ मेरे को। मैंने कहा भाई, फिर इसने मुझसे ये कहा कि आप बताओ मेरे साथ कितने साल रहोगे, पाँच साल, दस साल? अगर आप मेरे साथ ज़िंदगी भर रहना चाहते हो तो मैं शादी कर लेता हूँ और मैं आपके सारे सुख दुख सब काम आऊँगा, लेकिन जब आपको मेरे साथ पाँच सात साल ही रहना है फिर मेरा क्या होगा, जो मेरी इच्छाएँ हैं ये सब मेरी ख़त्म हो जाएंगी। तो फिर हमने इसको परमिशन दी, हम समझ गए बच्चा ये अब दीक्षा ही प्राप्त करेगा।
बिल्कुल। अ, जैसा आपने बताया बहुत प्रिय थे और मैम आप अभी भी इमोशनल हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो बहुत सालों में एक बार ऐसी संतान उत्पन्न होती है, तो वो सौभाग्य आपको मिला है। जानना चाहूँगी, आप तो समझ गए, लेकिन जब भैया जी ने बात की थी आपसे कि उन्हें दीक्षा ग्रहण करना है, क्लियरली बता दिया था, प्रोसेस तो आपने बताया ही कि कैसे उनके मन में उच्च विचार शुरुआत से ही थे, तो उस वक्त घर का माहौल कैसा था? क्योंकि आपको भी आगे फैमिली को बताना था, आप लोगों से भी जब उन्होंने बोला होगा मैं श्योर हूँ मुझे दीक्षा ही लेना है, तो उस वक्त क्या कुछ चल रहा था, घर परिवार का माहौल क्या था?
हम लोगों को कुछ भी अच्छा नहीं लगता था, बस क्या लगता था कि बस सूना सूना लगता था। ये भी बताया था कि अच्छा है ये काम, लेकिन है ना कुछ अच्छा ही नहीं लगता था। अभी भी कुछ अच्छा नहीं लगता हम लोगों को। हमारे पास सब कुछ है, सब चीज़ें संपन्न है हम लोग, लेकिन हमको अब कुछ भी नहीं अच्छा लगता ज़्यादा कि भोगों में फंसना है, ऐसा कुछ नहीं लगता कि हमें छोड़, हमें भी छोड़ने का ही मन करने लगा अब सब कुछ, ऐसे ही लगता है बस।
बिल्कुल सर, आप क्या कहना चाहेंगे?
ठीक है, बच्चा जिस राह पे जा रहा है तो हमारी भी वो इच्छा होने लगी है कि हम भी उस राह पे चलें। हम ये जो संसार रूपी ये है इसको हम धीरे धीरे छोड़ें। तो ये हमारे बच्चे ने हमारे मन में ये जिज्ञासा पैदा कर दी है।
माता-पिता या घर परिवार बच्चों को बताते हैं उसने ज़िंदगी में क्या करना है, लेकिन यहाँ पर आपके पुत्र ने ही आपको आगे का मार्ग दिखा दिया कि आपको क्या करना है। सर, आपने यहाँ पर कॉलेज की बात बताई, उनके, अ, कैंपस प्लेसमेंट की बात बताई। अगर बात करें स्कूल की या बचपन की, किस तरीके से थे भैया जी? बचपन उनका कैसा था? चंचल बालक थे, घर में क्या था, लाडले तो थे ही जैसा आपने अभी बताया, कैसे उनकी रूपरेखा अगर बयान करना हो तो कैसे करेंगे?
मैं करती हूँ। ये बचपन से जो मन में ठान लेता था ना वही करता था, चाहे हम कुछ भी कहते ना, इसको कोई असर नहीं होता था, चुप बैठा रहेगा, जवाब उल्टा सीधा कभी नहीं दिया, कभी ना गलत बोला हम लोगों से, ना कभी कुछ किया। लेकिन ये जो ठान लेता, छोटा सा ना बहुत होशियार था ये, अव्वल हर चीज़ में। तो बस ये
पूजा पाठ में बचपन से ही थे?
मन था। मैं मंदिर से आके नाश्ता करती थी, लेटा रहता था, बोला और कोई बात बताओ शास्त्र की, बच्चे तो कहते हैं गाने सुनाओ और बच्चे, लेकिन ये कहता था कुछ बताओ आज क्या पढ़ा मंदिर में।
हम्म। अच्छा, वो आपसे पूछते थे कि मंदिर में, अ, गुरुजी ने क्या बोला?
हाँ हाँ, क्या हुआ। जब ये नाश्ता हम लोग करते थे तो मंदिर से आके, तो ये भी मंदिर सुबह, ये कभी इसने मंदिर नहीं छोड़ा, बुखार हो जाए कुछ भी हो जाए उसमें भी भगवान के चरण छू के अभिषेक करना।
हम्म, हम्म। हम्म,
आठवीं क्लास से तो रेगुलर ही रहा, पहले जो जाता था दर्शन करता था, मंदिर कभी नहीं छोड़ा।
हम्म।
कितनी और कहीं जाके कितने भी थके, बारह एक बजे पहुंचते हैं हम लोग, लेकिन सुबह चार बजे उठ के पाँच बजे उठ के अपने मंदिर का अभिषेक, मंदिर ढूंढ लेता था।
हम्म।
एक बार तो हम जब बनारस में इसको, इसका एडमिशन कराने आई I T के गए थे इंजीनियरिंग के लिए, तो वहाँ पे सबसे पहले इसने ऑटो वाले से यही पूछा कि यहाँ भैया कोई जैन मंदिर है क्या? तो बोला भैया यहाँ तो बनारस में बहुत जैन मंदिर है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो मंदिर की सुन के तो बहुत खुश, अकेला पूरा कैंपस में लड़के अपनी सारी अयाशी सब करते हैं, लेकिन इसने वहाँ साइकिल ली, साइकिल पे डेली तीन किलोमीटर मंदिर जाता था हॉस्टल में भी। तो इसने कभी मंदिर नहीं छोड़ा, बहुत मतलब धार्मिक था ये। और इसको छू के मुझे पता नहीं क्या लगता था, कुछ बड़ा अच्छा सा अनुभव होता था कि कोई अच्छा जैसे, हाँ।
प्राणी आ गया हमारे अच्छा प्राणी हमारे घर में आ गया है और ये अपनी गत तो सुधारेगा ही, साथ में हमारे परिवार की गत को भी सुधार देगा।
तो पूरा परिवार, रिश्तेदार सब खुश होंगे?
खुश, सब खुश हैं, सब खुश हैं भाई।
खुश है।
इसकी जो सब वाह, पूरी कॉलोनी खुश है इससे तो। इसका किसी कहीं भी नाम ले लो, अविरल भैया, अविरल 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 ही, छोटे बच्चे से लेके बड़े बच्चे, बड़े लोग तक अविरल ही अविरल सब।
अब ये देखो बिनौली इसकी हो रही है एक दिन में पाँच पाँच छः छः।
हम्म।
Delhi के अलावा पूरे इंडिया में हैदराबाद ले लो, बंगलोर ले लो, अहमदाबाद ले लो, पूरे यूपी में ज़्यादातर शहरों में लोग इसको इतना लाइक करने लगे थे कि अब सब इसको बुला रहे हैं। इस पर इतना टाइम नहीं है अब इसके पास।
हम्म, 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 हम्म। तो यानी बचपन से ही धार्मिक प्रवृत्ति के थे, आध्यात्मिक, अध्यात्म से जुड़े हुए थे।
आलू तो इन्होंने मेरे ख्याल से सादा सारे कन छोड़ दिए, मैंने नहीं छोड़े थे, तो मुझे ही कहता रहा था आप तो छोड़ दिए, मैं चाय भी नहीं छोड़ पाती थी।
हम्म, हम्म।
बोले कर चुकी आप तो व्रत ले चुकी, मुझे सिखाता था ये छोटा सा बच्चा।
हम्म, हम्म, बचपन से ही।
हाँ, अभी थोड़े दिन पहले सातवीं आठवीं क्लास से ही ऐसी बातें करने लगा था। छोटे ही होते हैं जब तो बच्चे, इतना क्या धर्म का ज्ञान होता है।
हम्म, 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 हम्म,
पहले ये सब कुछ आलू भी खा लेता, आलू का शौकीन था, लेकिन जब इसको जब ज्ञान हुआ है तब से तो भैया इसकी बात का ऐसा प्रभाव पड़ता है लोगों के ऊपर ना, वो भी छोड़ देते हैं।
हम्म। अच्छा मैम, आपने समझाने की कभी कोशिश नहीं की? कितने साल पहले इन्होंने आपको दीक्षा ग्रहण करने के लिए बताया था?
ये इन्होंने साढ़े तीन साल करीब जॉब की होगी ना, तीन साल के बाद ये ये कहने लगे ये ऑफिस में रह के कि मेरा मन नहीं लगता है, मेरे को नहीं अच्छा लगता, सारा काम वो मिलता है ऑफिस में, सारा काम दो दिन का एक दिन में कर दें, ऐसे तो काम कर दे।
हम्म, हम्म,
दिमाग तेज था शुरू से, कर देते थे।
हम्म, हम्म, हम्म।
और कहते मेरा मन नहीं लगता, अमेरिका भी घूम के आए, अमेरिका में भी उन्हें कुछ नहीं लगा, बाहर कुछ अवक्ष ही नहीं खाया कभी भी, ऐसे ही था।
अ, मैम आपसे एक लास्ट क्वेश्चन है, उसका आंसर बाद में लूँगी, लेकिन सबसे पहले सर आपसे पूछना जा-, जानना चाहूँगी। दीक्षा लेने के बाद, रिश-, दीक्षा ग्रहण करने के बाद सारे रिश्ते आप लोगों से ख़त्म हो जाएंगे, तो माँ का क्या है इमोशन वो तो हमारी ऑडियंस अपने आप समझ रही होगी, आपसे जानूंगी, लेकिन सर आपसे जानना चाहूँगी क्योंकि पिता जो है एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, तैयारियां ज़ोरों शोरों से चल रही है उनकी बिनौली यात्रा की, लेकिन अंदर कुछ तो चल रहा होगा कि रिश्ते बस एक महीना और सारे रिश्ते बदल जाएंगे।
देखो कुछ तो दुख होता है लेकिन खुशी भी बहुत है कि ये मोक्ष मार्ग पे लग गया हमारा बच्चा, हमें भी एक राह दिखाई है इसने, तो हम भी इतने बुजुर्ग हो गए हैं लेकिन हम भी अपने आप को चेंज कर सकते हैं।
जी। जी। हम्म, हम्म,
हम इस गृहस्थ जीवन से निकल के हम भी मोक्ष मार्ग की तरफ बढ़ सकते हैं, एक कदम तो बढ़ा सकते हैं अगर, इसलिए हम अब बहुत खुश हैं इसमें।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। जी, बिल्कुल। मैम आप क्या कहना चाहेंगे,
मैं खुश तो बहुत हूँ, लेकिन वो तो है ही है ना, याद तो
इसमें थोड़ा।
कैसे संभालेंगे अपने आप को, क्या सोचा है?
आती है। सोचा है कि दूर से देख के खुश हो लेंगे।
लेकिन दिल में संतुष्टि है आपके घर में।
हाँ, संतुष्टि है कि मेरा जो बच्चा है ना, कि मैंने कभी सोचा नहीं था कि मेरे, मेरी कोख से ही ऐसा पुत्र पैदा होगा जो कि इतना नाम करेगा और इतना अच्छा पद लेगा, पंच परमेष्टि में शामिल होने जा रहा है, तो खुशी की बात तो है ही है,
बिल्कुल। जी। बिल्कुल, बिल्कुल,
खुशी तो है ही है, लेकिन नाम वो तो है ही है जो दिन रात मम्मी मम्मी करता था।
बिल्कुल।
एक दिन फ़ोन नहीं करो, बेंगलोर में रहता था, आज फ़ोन नहीं करा भूल गई, ऐसे बोलती थी ना। लेकिन अब तो क्या, अब तो बात ही नहीं होगी, लेकिन मैं खुश हूँ, मैं अपने को संभाल लूँगी, क्योंकि मुझे मार्ग पता है, मुझे पता है कि सच्चा रास्ता तो यही है।
संभाल लेंगे क्योंकि जब इंटरव्यू दे रहे थे भैया जी, उन्होंने यही कहा था कि नाना जी भी दीक्षा लेना चाहते थे बट ले नहीं पाए।
हाँ हाँ हाँ।
तो आप बचपन से ही ऐसे परिवार से जुड़ी हुई हैं जो धर्म के अनुसार चलते हैं।
हाँ, ये नाना जी से बहुत प्रेरित हुआ था, क्योंकि दादाजी थे तो दादाजी को तो इसने देखा नहीं, पर दादी दादा धार्मिक थे, लेकिन इतना नहीं था कि त्याग व्रत नहीं था उनका, लेकिन नाना जी बहुत ज़्यादा थे इसके। तो जब नाना के घर जाता था ना तो उन्हीं के साथ लगा, नाना जी सुबह उठते तो कहते चल रहे हो मिशु, मिशु नाम है इसका घर का, तो कहते चल रहे हो आज तुम अभिषेक करने चलना है, तो वो बड़े खुशी खुशी जाता था, उठ जाता था सुबह पाँच बजे उनके साथ। तब से लगन ऐसी लगी, छोटा ही था तभी से ऐसे लगे बस।
चलिए, थैंक यू सो मच. यही कहना चाहूँगी कि हर माँ चाहती है उसके कोख से एक, एक ऐसा बच्चा जन्म ले जो दुनिया बदलने की ठाले, जो इतिहास लिखे, जो माँ बाप का नाम रोशन करे। ऐसा सौभाग्य मिलने पे माता पिता को दुख तो होता है, लेकिन उस सौभाग्य पे फक्र होता है कि चलो हमारे बच्चे ने हमारा नाम रोशन किया और साक्षात प्रभु की, महावीर प्रभु के मार्ग पर चल रहे हैं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय जिनेन्द्र। आज दिनांक 6 अक्टूबर को श्री दिगंबर जैन मंदिर Surajmal Vihar Delhi में ब्रह्मचारी अविरल भैया जी की भव्य बिनौली यात्रा निकाली जाएगी। इस यात्रा का भव्य आयोजन परम पूज्य मुनि श्री एक सौ आठ विभंजन सागर जी मुनिराज के मंगल सानिध्य में किया जा रहा है। साथ ही दर्शकों, मैं आप सभी को बताना चाहूंगी, दिनांक 14 नवंबर 2021 को श्री सम्मेद शिखर जी मधुबन में परम पूज्य आचार्य श्री एक सौ आठ विशुद्ध सागर जी महाराज के कर कमलों द्वारा भव्य जैनेश्वरी दीक्षा दी जाएगी। ये बहुत ही सुगम अवसर है जैन समाज के लिए एवं ब्रह्मचारी अविरल भैया जी के लिए। तो आपने धर्म एवं वैराग्य की ओर अग्रसर अविरल भैया जी एवं उनके माता-पिता जी के व्यक्तिगत विचारों को जाना। धन्य है ऐसे माता-पिता जिनके घर में ऐसे पुत्र ने जन्म लिया। कठिन है परंतु सुखमय है, आनंदमय है। जी हाँ, यही तो जीवन है और यही तो सत्य है। कुछ चंद पंक्तियों के साथ मैं अपने आज के इस कार्यक्रम को यहीं पूर्ण विराम देना चाहूंगी। देह तो माया है, वैराग्य ने ही प्रभु से मिलाया है। जीने की चाह में न जाने कितने मरे, प्रभु नाम से ही अमृतत्व पाया है। जय जिनेन्द्र दर्शकों।